हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कोर्ट में झूठी गवाही देने वालों के खिलाफ कोर्ट क्या कार्रवाई करता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि गवाह लोग कौन है। पुलिस फौजदारी मुकदमे में एफआईआर होने के बाद तफ्तीश के करती है और एक सौ इकसठ धारा के अंदर उनके बयान दर्ज करती है। जिन जिन पार्टी के, जिन जिन लोगों के बयान दर्ज किए, जिनको गवाह बनाया पुलिस ने, अगर वो लोग पुलिस की लिखी हुई स्टेटमेंट के खिलाफ चले जाते हैं, माने कि कोर्ट में जो पुलिस का बयान है उसके खिलाफ चले जाते हैं, जो उन्होंने स्टेटमेंट पहले दी हुई है उससे मुकर जाते हैं, तो ऐसे में कोर्ट के पास क्या रास्ता बचता है? तो दोस्तों, कोर्ट जो है उसके खिलाफ 340 धारा सीआरपीसी के अंतर्गत कार्रवाई कर सकती है और धारा एक सौ तिरानवे में उसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवा सकती है। और इस मुकदमे के दर्ज होने के बाद इसमें सात साल तक की कैद का प्रावधान है। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप लोग इस बात को जान गए हैं कि कोर्ट में झूठा बयान देना भी एक कानून अपराध है और उसके लिए कितनी सजा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का आइडिया मेरे को तब आया जब एक 125 के केस में पति ने झूठा बयान हल्फिया कोर्ट में दिया कि मेरी सैलरी इतनी नहीं है जितनी पत्नी ने कही है। तो ये झूठा बयान हल्फिया जो है पत्नी ने साबित किया कि भाई ये झूठा है, और ये साबित होने के बाद कोर्ट ने अपने रीडर के मार्फत उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई और उस एफआईआर दर्ज होने के बाद उस हस्बैंड को बहुत ज्यादा सफर करना पड़ा। तो इस तरह आप जान गए हैं कि किसी भी प्रकार की झूठ कोर्ट में बयान देना या कोई हलफनामा देना, कोई बयान हल्फिया देना, वो एक कानून जुर्म है। और इस वीडियो को आप इतना शेयर कीजिए कि भाई कोई भी झूठी गवाही देने के कारण कोर्ट में ना फंसे। धन्यवाद।